हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome to Nitya exam pointer. दोस्तों आपका आपके चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये है railway NTPC group D 90 days targeted batch, जिसमें हम लोग करते हैं Science एनालिसिस। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। दोस्तों हम लोग कर रहे हैं केमिस्ट्री का एनालिसिस और हम लोग कर रहे हैं स्पीडी 35 टेस्ट पेपर का एनालिसिस और आपका जो होमवर्क है जिसको आपको कॉन्टिन्यूसली करते रहना है, डेली तीन ईयर का सेट जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते रहेंगे। उन्नीस सौ बानवे से लेकर 2019 तक Science के जितने भी प्रीवियस ईयर में पेपर आए, क्वेश्चन आए हुए हैं, उनकी उनका आप रिवीजन करते रहेंगे। साथ ही इस स्पीडी टेस्ट में साइड में एकदम जस्ट पीछे जो है आपके बहुत सारे मॉडल सेट पेपर हैं, ढाई तीन सौ है, उसको आप करते रहेंगे। ठीक है, इसको ईमानदारी से आप कॉन्टिन्यूस वे में करते रहेंगे, आपका काम है। आप देखेंगे धीरे धीरे आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें एकदम रट उठेंगी। ओके, और जब आप Science में अच्छा कर ले जाओगे, मान लो सात आठ आठ नौ क्वेश्चन आप Science के अच्छा कर ले जाते हो, जिसमें आपके आविष्कार और जितने रोग हैं उनसे संबंधित, फिर जितने अनुसंधान है, ये सब जब आपका बेहतर हो जाएगा ना तो आप बहुत अच्छा कर ले जाओगे। आठ दस क्वेश्चन आपके यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, सात आठ क्वेश्चन आपके Current Affairs से क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद जैसे राजधानियाँ जो स्टैटिक पोर्शन है आपका वो भी कवर हो जाएगा। तो आप अच्छा खासा बीस बाईस पच्चीस क्वेश्चन तक आप ये जीएस में अच्छा कर ले जाते हो और बीस बीस क्वेश्चन Math और REASONING में कर ले जाते हो, तो आप सिलेक्शन के एकदम करीब पहुंच जाओगे। ठीक है, क्योंकि सीटें काफ़ी ज़्यादा हैं और इसमें क्या होता है कि जितनी सीटें हैं उससे 50% एक्स्ट्रा लोगों को वेटिंग लिस्ट में रखा जाता है। मान लीजिए एक दो तीन सालों तक जब तक नई भर्ती नहीं होती है और कभी भी सीट खाली होगी तो उन 50% लोगों में जो वेटिंग लिस्ट में हैं वहाँ से फिर बुला लिया जाता है, ठीक है, उनको जॉब के लिए। तो ये कहीं ना कहीं आपका हेल्प करेगा। यदि आप पैंसठ के अप्रॉक्स पहुँच रहे हैं सौ में तो आप अच्छा कर ले जाएंगे। तो आप उस हिसाब से अपनी तैयारी करिए, ठीक है। आप जितना भी पढ़िए वहाँ गलत करके मत आइए, आप अच्छे से अपना फुल कॉन्फिडेंस के साथ अच्छे से आप Math REASONING पे जो प्रीवियस ईयर के पेपर आए हुए हैं क्वेश्चन जो हैं बस उन्हीं की प्रैक्टिस करिए। आप बहुत ज़्यादा टॉपिक वाइज चीज़ों को मत लगाइए, ठीक है। केवल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को करिए, जितना अधिक से अधिक प्रैक्टिस हो सकता है उसको करें आप। ओके, वहाँ सारा लेवल आपका लगभग कवर है, जिस लेवल के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, उस काम को आपको ईमानदारी से करते रहना है। साथ ही आज से आपका स्टैटिक पोर्शन शुरू कर दे रहे हैं। आज से आपका ये होमवर्क है कि भारत के जितने राज्य हैं, राज्य और इनकी राजधानियाँ, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों को मिला लिया जाए, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश भारत के जितने हैं और उनकी राजधानियाँ, इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे। एक दो राज्य ऐसे हैं जैसे आपका उत्तराखंड, इसमें एक नया राज्य बना हुआ है, सॉरी एक राजधानी नई बनी है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां प्रस्तावित हैं उनको, तो ये थोड़ा महत्वपूर्ण है चूँकि करंट का है, तो यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो राज्य और उनकी राजधानियाँ, ये आज आपका होमवर्क है। इस स्टैटिक पोर्शन को आप पढ़ेंगे, ओके, पढ़ के और अच्छे से इसको तैयार करेंगे। अब आइए हम लोग केमिस्ट्री में एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के बाद हम लोग टेस्ट पेपर पंद्रह, सोलह, सत्रह और अट्ठारह करेंगे। ईंधन से प्रश्न कुछ पूछे जाते हैं, जैसे कोयला। कोयला चार प्रकार का होता है, आप जान लो, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट कोयला। तो जो सबसे अच्छा कोयला होता है वो एंथ्रासाइट होता है। कार्बन की प्रतिशतता भी एंथ्रासाइट में ही सबसे ज़्यादा होती है। जो निम्न कोट का कोयला होता है वो पीट कोयला ही होता है। सबसे कम प्रतिशत कार्बन भी पीट कोयला में ही पाए जाते हैं, ठीक। तो आपका अगला प्रश्न है कि सर्वोत्तम किस्म का कोयला कौन सा है? एंथ्रासाइट कोयला। और कोयले में आप जानते हो कोयला ऐसे ही जो जैसा हम लोगों को दिखता है ऐसा नहीं रहता है शुरू में। इसमें क्या होता है, आ, ये थोड़ा सा इसमें नमी होती है, ठीक है, नमी होती है कोयले, यहाँ प्राकृतिक गैस भी कुछ पाए जाते हैं, ठीक है, मेथेन गैस होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो नमी और वायु की उपस्थिति उपस्थिति में जो कोयले को गर्म करके गर्म किया जाता है तो इसको क्या बोलते हैं, कोयले का भंजक आसवन बोला जाता है। कोयले का भंजक आसवन, ऑक्सीजन की उपस्थिति में कोयले को गर्म करना, ये क्या कहलाता है, भंजक आसवन कहलाता है। रॉकेट इधर, रॉकेट आप जानते हो, ठीक है, अंतरिक्ष में कोई चीज़ भेजा जाता है रॉकेट के माध्यम से, तो रॉकेट में ईंधन किसका होता है, प्रणोदक का होता है। किसका, प्रणोदक का होता है रॉकेट ईंधन। पेट्रोलियम गैस में क्या क्या होता है, पेट्रोलियम गैस में ब्यूटेन, प्रोपेन, इथेन, ये तीन तीन चीज़ें होती हैं, ठीक है। एलपीजी होता है ना, लिक्विड पेट्रोलियम गैस, इसी को ब्यूटेन और प्रोपेन होता है, ठीक है। एलपीजी में क्या होता है, ब्यूटेन और प्रोपेन होता है। भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं, हाइड्रोजन, आपको बताया ही, ठीक। भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है, हाइड्रोजन को कहा जाता है, क्योंकि सूर्य से जो उष्मा मिलती है, जो ऊर्जा मिलती है, जो सूर्य का प्रकाश आता है पृथ्वी तक, जो वहाँ की उष्मा है, ये वहाँ पे हाइड्रोजन के अणु जो है एटम मिल करके हीलियम बनाते हैं और वहाँ उसके बाद जो है एनर्जी ये उत्सर्जित करते हैं। ये कौन सी नाभिकीय संलयन क्रिया होती है ना। और ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में हाइड्रोजन पाया जाता है, साथ ही ये प्रदूषण इससे नहीं होता है, तो भविष्य का ईंधन इसीलिए हाइड्रोजन को कहा जाता है। प्राकृतिक गैस में क्या क्या होते हैं, मेथेन और एथेन। आप दलदली स्थान जितने हैं सब में क्या होता है, मेथेन, जो गोबर गैस वगैरह होता है वहाँ भी मेथेन, ठीक है। तो प्राकृतिक गैस के एक घटक है, एक पार्ट है।
जीवाश्म ईंधन किसे कहते हैं? बस यही कोयला, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, जो जिसको मिट्टी का तेल भी बोलते हो, प्राकृतिक गैस, ये सब क्या है? ये जीवाश्म ईंधन होते हैं। ये जीवाश्म से बने होते हैं, या तो जीव जंतुओं या पेड़ पौधों। जैसे कोयला पेड़ पौधों पौधों के हजारों सालों तक पृथ्वी के नीचे दबे रहने से उच्च ताप और दाब पर क्या होता है, वो कोयले में बदल जाता है। पेट्रोल, डीजल, केरोसिन तेल, प्राकृतिक गैस, ये क्या जीव जंतुओं के मृत होने पर वहाँ से ये सब चीज़ें बनती हैं। बायोगैस, बायोगैस आपको बताया ही, मेथेन होता है ना, जिसको हम लोग गोबर गैस ऐसा बोलते हैं। मेथेन दलदली स्थान जितनी है वहाँ पे मेथेन होगा। कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन सल्फाइड, ये सारी चीज़ें गोबर गैस या बायोगैस में होती हैं। भाप अंगार गैस क्या है? कार्बन मोनोऑक्साइड में, कार्बन मोनोऑक्साइड में हाइड्रोजन का मिश्रण यदि कर लिया जाए तो कैसे भाप अंगार गैस बनती है, ठीक है। वाटर गैस जो होती है, भाप अंगार गैस, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस का मिश्रण होता है। और नाइट्रोजन और कार्बन मोनो, जैसे हाइड्रोजन का कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ हाइड्रोजन का हो गया तो ये वाटर गैस या भाप अंगार गैस हो गया। और यदि कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ नाइट्रोजन गैस ले लें, नाइट्रोजन, तब ये प्रोड्यूसर गैस कहलाता है। क्या? प्रोड्यूसर गैस। मिट्टी और तेल से बनने वाले गैसीय ईंधन को क्या बोलते हैं? तेल, तेल गैस। अपस्फोट रोधी यौगिक क्या है? टेट्राएथिल लेड। जो पेट्रोल होता है, कभी आप जब गाड़ी चलाते हैं तो देखिए फट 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 की आवाज़ आती है ना, तो वो क्या होता है? अपस्फोट रोधी। कुछ गाड़ियाँ ज़्यादा फट फट करती हैं, कुछ कम करती हैं, तो उसमें क्या होता है, पेट्रोल या डीजल में क्या मिलाया जाता है? पेट्रोल में ये टेट्राएथिल लेड मिलाया जाता है, तो ये अपस्फोट रोधी यौगिक कहलाता है टेट्राएथिल लेड। तो आपसे पूछ सकता है, ठीक है। पेट्रोलियम की खोज सबसे पहले किसने की थी? कर्नल ड्रेक ने की थी, कर्नल ड्रेक। गैसोहाल क्या होता है? यदि पेट्रोल में अल्कोहल का मिला दिया जाए तो क्या हो गया? गैसोहाल कहलाता है। ओके, आजकल इस पे काफ़ी काम चल रहा है कि यदि हम जिसको अल्कोहल यदि मिला दें पेट्रोल में तो क्या होगा, उससे हमारी जो पेट्रोल की खपत है वो कम हो जाएगी, अल्कोहल से भी काम चल सकता है। तो पेट्रोल और अल्कोहल का मिश्रण गैसोहाल कहलाता है। ये हो गया आपका ईंधन से संबंधित। उसके बाद आते हैं धातु अधातु, ये सारी चीज़ें शायद हो गई थी। सब रणनीतिक धातु किसे? टाइटेनियम। रेडियो सक्रिय द्रव धातु, ऐसा फ्रांसियम ही एक ऐसा है जो रेडियो सक्रिय है और द्रव है, लिक्विड अवस्था में है, ठीक है। पारा को किस में रखा जाता है? लोहे के पात्र में, लोहे के बर्तन में रखा जाता पारा को।
किस धातु के चम्मच से अंडा नहीं खाना चाहिए? चांदी। चांदी एकदम ब्लैक हो जाता, मतलब चांदी नष्ट हो जाता, अंडे से क्रिया करता है, ठीक है। मैग्नीशियम होता है क्लोरोफिल में, क्या होता है? मैग्नीशियम होता है, आपको बताया था मैंने। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए मैग्नीशियम इंपॉर्टेंट है। जो हरे पेड़ पौधे होते हैं, जो उनकी पत्तियां होती हैं, उसमें क्लोरोफिल होता है, उस क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है। और जो हमारा ब्लड है, जो खून है, खून में जो लाल रंग है वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। हीमोग्लोबिन में क्या होता है? आयरन होता है। इस आयरन के कारण इसका रंग क्या होता है? लाल होता है। गो, गोल्ड किस अम्ल में घुल जाता है? अम्लराज, ये H N O three nitric अम्ल और एच सी एल तीन अनुपात दो के अनुपात में होता है। इसके अम्ल, इसकी को अम्लराज बोलते हैं। इस अम्लराज में जो सोना होता है उसको डाल दो तो वो घुल जाता है। आतिशबाजी जब होती है जिसमें हरा रंग होता है वो बेरियम के कारण और लाल रंग स्ट्रांशियम के कारण होता है। भारी जल का जो अणुभार है, जिसको डी टू ओ बोलते हैं हम लोग, डी टू ओ, इसका अणुभार कितना होता है? बीस होता है। और वैसे जो जल है उसका कितना होता है? एच टू ओ, इसका होता है आपका सोलह, ठीक है। ओके, अधिक झाग कौन देगा? जो मृद जल होगा वो अधिक झाग देगा। जल का यदि अस्थायी कठोरता है तो जल को उबाल दोगे तो हमारा क्या हो जाएगा? वो मृदु जल बन जाएगा। शुद्ध जल कैसा होता है? उदासीन होता है, मतलब ना वो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय होता है। इसका पीएच मान शुद्ध जल का कितना होता है? सात। यदि सात से नीचे जाएंगे तो अम्ल, सात से ऊपर जाएंगे तो क्षार होता है, ठीक है। जो आपका ब्लड होता है उसका मान सेवन पॉइंट फोर होता है। इसका मतलब ब्लड कैसा है? हल्का अम्लीय होता है। जल का शुद्धिकरण करने के लिए क्या मिलाया जाता है? क्लोरीन मिलाया जाता है ना, आप लोग जानते होंगे, ये जिसके यहाँ सप्लाई वाला नगर पालिका का पानी आता है तो उसमें क्लोरीन गैस मिलाई जाती है, ठीक है। पहले देखो गांव में क्लोरीन की टैबलेट भी बांटी जाती थी, ओके। अगला है कि वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी के निर्माण में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? जो वनस्पति तेल से घी बनाया जाता है उसमें निकिल का प्रयोग किया जाता है उत्प्रेरक के रूप में। जिरकोनियम का प्रयोग नाभिकीय रिएक्टर में होता है। चांदी, गोल्ड, तांबा, प्लेटिनम ये अपनी कम अभिक्रियाशीलता है, जल्दी किसी से अभिक्रिया नहीं करते हैं, इसलिए स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है। मतलब डायरेक्ट आप सोना पा सकते हो, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो स्वतंत्र अवस्था में, मुक्त अवस्था में नहीं मिलती, वो किसी ना किसी चीज़ से मिलकर बनी हुई होती है, वहाँ से उन्हें अलग करना पड़ता है, जिसको हम लोग बोलते हैं अयस्क। क्या बोलते हैं? अयस्क। इसमें बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, फिर उसको हम लोग बहुत सारी विधियां हैं निष्कर्षण की, वहाँ से उसको शुद्ध किया जाता है।
जो अधातुएं हैं ये ठोस, द्रव, गैस तीनों अवस्थाओं में होती हैं। जो कार्बन है, गंधक, ये ठोस अवस्था में होती है, जबकि ये जैसे कार्बन आपको देखना हो तो आप कोयला देख लो, ठीक है, गंधक है, ये ठोस अधातु है। ब्रोमीन कैसा होता है, लिक्विड अवस्था में। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन क्या है, ये गैस होती हैं, ठीक, तो तीनों अवस्था में मिलता है। कार्बन का क्रिस्टलीय अपर रूप कौन कौन है, हीरा और ग्रेफाइट, ये कार्बन के क्या है, क्रिस्टलीय अपर रूप कहलाते हैं। ओके, हीरा कठोर एवं विद्युत का कुचालक होता है, यहाँ से हीरा में कट, क्या करंट नहीं बह सकती है और सबसे कठोरतम पदार्थ भी हीरा ही होता है। इसका प्रयोग आभूषण कांच को काटने में किया जाता है। दो या दो से अधिक धातुओं को या अथवा एक धातु हो दूसरा एक अधातु हो, इनका समांग मिश्रण, समांग मिश्रण में यदि इनको मतलब निश्चित अनुपात में मिलाया जाए तो क्या बनता है, मिश्र अनुपात, मिश्र धातु बनती है। जब पारा किसी धातु से मिलकर मिश्र धातु बनाता है तो उसको अमलगम बोलते हैं। जब पारा, पारा आप जानते हो ना, जो थर्मामीटर होता है उसमें पारा डाला जाता है, ठीक है, जो पारा किसी धातु से मिलकर मिश्र धातु बनाए तो उसे अमलगम कहा जाता है। ओके, इसका मतलब अमलगम में क्या उपस्थित होता है, एच जी उपस्थित होता है। मिश्र धातु में कम से कम एक धातु तत्व अवश्य होना होना चाहिए। कोई मिश्र धातु आप बना रहे हो कम से कम एक धातु होगा, कम से कम एक धातु जरूर होना चाहिए। मिश्र धातु की जो कठोरता होती है ये धातु की तुलना में अधिक होती है, ठीक है। मिश्र धातु की कठोरता धातु की तुलना में क्या होती है, अधिक होती है। जो रोल गोल्ड है ये कॉपर में मतलब तांबा में एल्युमिनियम मिला दो तो रोल गोल्ड बन जाता है, ठीक है। आभूषण वगैरह बनते हैं ना रोल गोल्ड, एकदम लगता है जैसे सोने का ही है। ओके, तो तांबे में एल्युमिनियम मिला दो तो रोल्ड गोल्ड बन जाता है। पीतल बनाना हो तो तांबे में जिंक मिला दो, मतलब कॉपर में जिंक मिला दो तो क्या बन जाएगा, ये आपका पीतल बन जाएगा। और कॉपर में टीना मिला दो, एस एन स्टेनलेस, कॉपर में टीना मिला दो, देखो कॉपर सब में कॉमन है, कॉपर में एल्युमिनियम मिला दो तो रोल्ड गोल्ड, कॉपर में जिंक मिला दो तो पीतल, पीतल का बर्तन आता है ना। कॉपर में स्टेनलेस स्टील मिला दो तो आपका क्या बन जाएगा, कांसा बन जाएगा, ठीक है, कांसा। और सोल्डर जो होता है, जो टाँका वाँका लगाया जाता है ना, इसमें सीसा रहता है, पीबी, लेड और टीना। क्या होता है, लेड मतलब सीसा और टीन, ये दोनों क्या बनाते हैं, सोल्डर बनाते हैं। जो नाइक्रोम का तार होता है, जो आपके बहुत सारे हीटर वगैरह होते हैं, नाइक्रोम का तार होता है वो, वो बनता है। विद्युत तापन अवयव के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। विद्युत तापन मतलब देखिए हीट, जब आप हीटर जलाते हो तो जो चीज़ वो क्या करता है, एकदम गर्म हो जाता है, वही विद्युत तापन अवयव के लिए इसका नाइक्रोम का प्रयोग किया जाता है। हीटर, उसके बाद आपका जो हीटर। इसके बाद आपका प्रेस, प्रेस मतलब इस्त्री जिससे कपड़ा प्रेस करते हैं, ठीक है, वो वाला, तो उसमें नाइक्रोम के तार का प्रयोग भी किया जाता है। एल्युमिनियम ऑक्साइड कैसा है? ये उभयधर्मी ऑक्साइड होता है और इसको एल्युमिना भी बोलते हैं, ठीक है। इससे ये अयस्क होता है, इससे हम लोग एल्युमिनियम प्राप्त करते हैं, एल्युमिनियम, ठीक है। तो ये उभयधर्मी ऑक्साइड होता है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं धातुओं के जो ऑक्साइड होते हैं वो कैसे होते हैं, क्षारीय होते हैं और अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय और उदासीन दोनों हो सकते हैं। सी ओ टू एस ओ टू क्या है? अम्लीय ऑक्साइड है। कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड क्या है? अम्लीय ऑक्साइड है। ठोस अधातु कौन कौन? कार्बन, सल्फर, फास्फोरस, आयोडीन, ये ठोस होती हैं। Carbon di carbon monoxide, nitrogen oxide और नाइट्रस ऑक्साइड, ये सब कैसे हैं? उदासीन ऑक्साइड होते हैं। जल की बात हो चुकी थी, आपको बताया जा चुका था। जो सॉरी, जल का जो अणुभार आपको मैंने वहाँ शायद सोलह बता दिया था, उसका क्या होता है? अट्ठारह। ऑक्सीजन का होता है सोलह और एच टू मतलब हाइड्रोजन का दो है, एक एक दो और सोलह कितना? अट्ठारह हो गया। और जो भारी जल होता है उसका बीस होता है, ठीक है। उसके बाद सीमेंट की बात करते हैं। पोर्टलैंड सीमेंट की खोजकर्ता जोसेफ एस्पडीन ने की थी। सीमेंट के जमने की क्रिया को, जो जम जाता ना, आप जैसे करते हो तो तुरंत वो जम जाएगा, कठोर हो जाएगा। तो जमने की क्रिया को मंद रखने के लिए उसमें जिप्सम मिलाया जाता है, जिस जिप्सम का क्या कैल्शियम सल्फेट होता है, S O S C A S O four dot two H two O, ये क्या है? जिप्सम का, ओके, जिप्सम का सूत्र। सीमेंट के उत्पादन में कच्चे माल के रूप में चूना पत्थर और चिकनी मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। और चूना का जो रासायनिक नाम है क्या है? Calcium carbonate. चूने पत्थर का क्या नाम है? Calcium carbonate, C A C O three, इसी को चूना पत्थर कहा जाता है। चूना पत्थर से कैल्शियम ऑक्साइड प्राप्त किया जा सकता है। सीमेंट में एल्युमिना की मात्रा अधिक होने पर वह बहुत जल्दी जम जाता है, ठीक है, बहुत जल्दी जम जाएगा। और इस जमने की क्रिया को मंद करने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? उसमें आपका मिलाया जाता है जिप्सम, ओके। सीमेंट में चूना की मात्रा अधिक होगी, यदि चूना अधिक होगा तो क्या होगा? दरार पड़ जाएगी ना, चूना अधिक होगा तो वो उसमें दरार पड़ जाएगी। तो ये हो गया आपके सीमेंट के बारे में। अब आइए देखते हैं कांच क्या है। तो सर्वोत्तम श्रेणी का जो कांच होता है ये जेना कांच होता है, सबसे उच्च या सर्वोत्तम श्रेणी का कांच होता है जेना कांच। विद्युत बल्ब जो होता है, कैमरा जो होता है, दूरबीन का लेंस जो होता है, ये फ्लिंट कांच से बनता है। धूप के जो चश्मे हैं ये क्रुक्स कांच का बना होता है।
सामान्यतः जो चश्मे के लेंस होते हैं ये क्राउन कांच के बन से बनते हैं, लेकिन जो धूप के चश्मे ये क्रुक्स कांच से बनते हैं। तो देखिए क्राउन कांच, चश्मा मतलब क्राउन ना, क्राउन कांच और क्रुक्स कांच जो धूप के चश्मे होते हैं। फ्लिंट कांच से दूरबीन, कैमरा, विद्युत बल्ब ये बनता है। और सबसे उच्च कोटि का जो कांच होता है वो जेना कांच होता है। कोबाल्ट ऑक्साइड से क्या बनता है? कांच का रंग गहरा नीला हो जाता है। कांच एक प्रकार का मिश्रण होता है। कांच क्या है? एक अशीतित द्रव है। अशीतित द्रव उन्हें कहते हैं जिसको अचानक से यदि हम ठंडा कर दें तो वो क्या हो जाएगा? चटक जाएगा, उसी को अशीतित द्रव कहते हैं। तो अक्रिस्टलीय ठोस रूप में कांच क्या है? एक अशीतित द्रव है, अशीतित लिक्विड है। मतलब जब कांच को गर्म करते हैं तो ये पिघल जाता है, और जैसे ही ये पिघलता है, यदि अचानक से इसको हम ठंडा कर दें तो ये क्या हो जाएगा? क्रैक, मतलब टूट जाएगा। ठीक है, तो इसी को अशीतित द्रव बोलते हैं। कांच को कठोर बनाने के लिए पोटेशियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। पोटेशियम क्लोराइड का प्रयोग कांच को कठोर बनाने के लिए करते हैं। ये हो गया कांच। अब बात करते हैं विस्फोटक। कुछ विस्फोटक पदार्थ होते हैं जैसे डायनामाइट, इसकी खोज आप जानते हो किसने की थी? नोबेल ने की थी ना, इन्हीं के नाम पे बाद में नोबेल पुरस्कार रखा गया। तो डायनामाइट, टीएनटी, डायनामाइट का यूज आप देखते होगे आजकल, ठीक है, जो देखते हैं ना ऐसे दांत से निकालते हैं, छोटा सा रहता है, उठा के ऐसे फेंक देते हैं, तो ये पत्थर वत्थर तोड़ने के काम आता है, ठीक है। तो dynamite, TNT, trinitrotoluene, TNG, trinitroglycerine, trinitrophenol और आरडीएक्स, ये इतने सारे क्या हैं? विस्फोटक होते हैं। ओके, आरडीएक्स का पूरा नाम क्या है? रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सप्लोसिव, ठीक है, विस्फोटक। तो रिसर्च एंड डेवलप विस्फोटक आरडीएक्स का पूरा नाम है। आरडीएक्स की खोज की थी हैनिंग ने। सबसे खतरनाक विस्फोटक है आरडीएक्स, ठीक है। अभी जम्मू कश्मीर में जो ब्लास्ट हुआ था वो क्या था? आरडीएक्स के द्वारा ही हुआ था। तो सबसे खतरनाक विस्फोटक है आरडीएक्स। डायनामाइट की खोज की थी अल्फ्रेड नोबेल ने। आरडीएक्स के अन्य नाम भी, जैसे अमेरिका में इसको साइक्लोनाइट, जर्मनी में हेक्सोजन और इटली में टी फोर नाम से जाना जाता है। ओके, तो ये विस्फोटक हो गए। विस्फोटक संबंधित कुछ और चीज़ें हैं। टीएनटी का पूरा नाम बता दिया, ट्राइनाइट्रोटॉलुइन। साधारण ताप पर जो तेल होते हैं, ओके, इतना हो गया। साधारण ताप पे जो तेल होते हैं द्रव में होते हैं, जो वसा होते हैं वो ठोस होते हैं।
ससंतृप्त वसा अम्लों के ग्लिसराइड जो साधारण ताप पर द्रव अवस्था में होते हैं उनको हाइड्रोजन कहलाते हैं। कौन सी वनस्पति तेल हृदय रोगियों के लिए? तो सूरजमुखी का तेल जो हृदय रोगी हैं उनके लिए फायदेमंद है। वनस्पति तेल का प्रयोग भोजन के रूप में तथा साबुन बनाने में किया जाता है। तेल व वसा शुद्ध अवस्था में कैसे होते हैं? रंगहीन होते हैं। तेल व वसा जो है ये ईथर, बेंजीन, क्लोरोफॉर्म में घुल जाते हैं, ठीक है। जो तेल और वसा होते हैं, अभी कभी आप पानी में तेल को डाल दो तेल ऊपर तैरता रहता है, उसमें घुलता नहीं है। ऐसे ही वसा, जैसे घी ले लो, ये क्या वसा, घी तो है एक प्रकार से, तो घी को यदि डाल दो तो वो भी नहीं गल, उसमें घुलता है। लेकिन यदि उसको ईथर, बेंजीन या क्लोरोफॉर्म में डाल दें तो क्या हो जाएगा, विलेय हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद टीएनपी का पूरा नाम ट्राइनाइट्रोफिनॉल, ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन, ये इसका पूरा नाम आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब बात करते हो उर्वरक के, तो सड़ी गली कार्बनिक वस्तुओं से तैयार की गई खाद को कंपोस्ट कहते हैं, या जिसको प्राकृतिक खाद बोला जाता है, ठीक है, ऑर्गेनिक खाद बोला जाता है, खाद बोला जाता है। यूरेनिया में नाइट्रोजन छियालीस परसेंट होता है। सबसे पहले प्रयोगशाला में जिस उसकी खोज की गई थी वो यूरिया ही था, ठीक है। जिस यौगिक की खोज सबसे पहले प्रयोगशाला में की गई थी वो कौन था? यूरिया, जिसको क्या बोलते हैं, अमोनियम, ओके, तो यूरिया हो गया आपका। नाइट्रोलियम क्या है? एक उर्वरक है। सामान्य उर्वरक में तीन मुख्य तत्व होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, एन पी के बोला जाता है। नाइट्रोजनी उर्वरक क्या करते हैं? जो मृदा में नाइट्रोजन की कमी को पूरा करते हैं, जैसे urea, ammonia, nitrate, calcium cyanamide, ये सारी चीज़ें। फॉस्फेटी उर्वरक, super phosphate of lime, triple super phosphate, potash, ये सारा चीज़ कहाँ कहाँ से मिलता है ये दिया हुआ है, ठीक है। अब आप बात करते हैं साबुनीकरण क्या होता है। साबुन और अपमार्जक, अपमार्जक मतलब डिटर्जेंट, जिसको बहुत लोग निरमा भी बोलते हैं। साबुन बनाने की निहित प्रक्रिया साबुनीकरण कहलाती है। अपमार्जक क्या होता है? ये शोधन अभिकर्ता होता है, मतलब साफ सफाई, कपड़ा वपड़ा धुलने का काम आता है। अपमार्जक जिसको डिटर्जेंट होते हैं, पृष्ठ को किस सिद्धांत पर साफ करता है? पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पे, क्योंकि डिटर्जेंट जब डालते हैं हम वहाँ पृष्ठ तनाव घट जाता है, और पृष्ठ तनाव जब घट जाता है तब चीज़ें क्या होती हैं, आसानी से जो आपका गंदगी है वो निकल जाता है।
साबुन बनाने में कौन से क्षारीय पदार्थ प्रयोग किए जाते हैं? तो कास्टिक सोडा, कास्टिक पोटास। उच्च वसीय अम्लों के सोडियम पोटेशियम लवण कहलाते हैं साबुन, उनको उच्च वसीय अम्ल होते हैं, ठीक है, उच्च वसा वाले अम्ल होते हैं सोडियम पोटेशियम के लवण, उनको साबुन कहते हैं। साबुन बनाने में वनस्पति तेल का प्रयोग किया जाता है। जो साबुन कास्टिक सोडा से बनाए जाते हैं और उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण होते हैं उन्हें कठोर साबुन कहते हैं। और जो उच्च वसीय अम्लों के पोटेशियम लवण होते हैं, मतलब सोडियम लवण हुआ तो कठोर, पोटेशियम लवण हुआ तो मुलायम साबुन कहा जाता है। ओके, अब तेल और वसा के बारे में देख लेते हैं। तेल और वसा पाए जाते हैं वनस्पतियों से भी और जंतुओं से भी। आप बहुत सारे ऐसे जीव जंतु जानते हैं जिनसे तेल प्राप्त किया जाता है। तो बहुत सारे जीव जंतु हमारे शिकार इसलिए भी हो जाते हैं क्योंकि लोग उनसे तेल निकालते हैं। तो जो तेल है और वनस्पति, तेल और वसा है, ये वनस्पतियों और जंतुओं से पाए जाते हैं। जंतुओं से प्राप्त होने वाली वसा, लार्ड, टैलो, ये सब आपको नहीं याद रखना है। वनस्पति से अलसी का तेल, मूंगफली का, ये सब भी नहीं याद करना है, ठीक है। तो ये सब आपको नहीं जानना है, ठीक है। कॉड लीवर ऑयल जो लीवर और हृदय के रोगियों के लिए फ़ायदेमंद होता है, ये जंतु से, व्हेल मछली से प्राप्त किया जाता है, ठीक। अब हम लोग बात करते हैं, ये सारा चीज़ बता ही दिया था। आ, उसके बाद पेट्रोलियम पे आइए देख लेते हैं। खनिज तेल के उदाहरण कौन-कौन से हैं? खनिज तेल में आते हैं पेट्रोल, डीजल, केरोसिन। पेट्रोलियम किन पदार्थों का? ये हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण होता है, ढेर सारे। हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? जीवभार। ओके, हाइड्रोकार्बन किससे? जीव जंतुओं के जो जीव जंतु हैं वो जब मर जाते हैं, उनके जो जीवाश्म होते हैं पृथ्वी के नीचे या समुद्र में जो जीव जंतु मरते हैं, फिर वो धीरे धीरे क्या होते हैं, वही हाइड्रोकार्बन जाके कई सालों बाद फिर क्या हो जाता है, वो तेल बनाते हैं, ठीक है, पेट्रोलियम के रूप में कन्वर्ट हो जाते हैं। पेट्रोलियम की गुणवत्ता जो है ये ऑक्टेन संख्या पे डिपेंड करती है। कार के इंजन में की जो नॉकिंग होती है, जो आवाज़ करती है, उससे बचने के लिए टेट्राएथिल लेड मिलाया जाता है, आपको बताया ही था। व्यापारिक जो वास वैसलीन है, वैसलीन आप लगाते हो ना ठंडियों में, पेट्रोलियम से ही मिलता है। पेट्रोलियम तथा अल्कोहल के मिश्रण को गैसोहाल कहते हैं, अभी बताया ही था आपको।
गैसोलीन के नमूने की गुणवत्ता जो है यही गैसोहाल, ऐसी गैसोलीन की किससे, ऑक्टेन संख्या से पता करते हैं कि कैसी इसकी गुणवत्ता है। बायोडीजल जो है रतनजोत का पेड़ होता है जिसको जेट्रोफा बोलते हैं। जेट्रोफा बायोडीजल बनाने में जेट्रोफा के बीज होते हैं जिसको कुछ लोग डीजल का पेड़ भी बोलते हैं, ऐसे इस नाम से उसको रतनजोत बोला जाता है या जेट्रोफा का उससे प्राप्त किया जाता है बायोडीजल बनाने में, ठीक है। प्राकृतिक ईंधन क्या है? पेट्रोलियम है, प्रकृति में पाया जाता है। रसोई गैस मतलब एलपीजी, लिक्विड पेट्रोलियम गैस जिसको बोलते हैं, उसमें ब्यूटेन और प्रोपेन होता है, ओके। डीजल इंजन में प्रयुक्त इंजन क्या होता है? डीजल की वाष्प होती है और वायु का मिश्रण होता है, वायु होता है। डीजल की वाष्प और वायु को डीजल इंजन में प्रयोग किया जाता है। द्रव स्वर्ण किसे बोलते हैं? लिक्विड गोल्ड किसे बोलते हैं? लिक्विड गोल्ड जो है पेट्रोल को ही बोला जाता है। द्रव स्वर्ण किसे बोला जाता है? पेट्रोल को बोला जाता है, ओके। आग बुझाने में कौन सी गैस? कार्बन डाइऑक्साइड का आप देखते होंगे फायर एक्सटिंग्विशर होता है जिससे आग को बुझाया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड। इसको शुष्क बर्फ भी इसीलिए बोलते हैं। शुष्क बर्फ, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या बोलते हैं? शुष्क बर्फ बोलते हैं, ओके। गोबर गैस का प्रमुख घटक आपको बता ही चुका हूँ, मीथेन होता है। आग जलाने में सहायक गैस है ऑक्सीजन और आग बुझाने में कार्बन डाइऑक्साइड। तो आग को जलाने के लिए कौन सी गैस? ऑक्सीजन गैस चाहिए। पेड़ पौधे रात में क्या निकालते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं। और दिन में क्या करते हैं? ऑक्सीजन निकालते हैं, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन के प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य का प्रकाश होना जरूरी होता है। द्विपरमाणु गैस कौन कौन से? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन द्विपरमाणुक है। स्ट्रेंजर गैस किसे बोलते हैं? जीनान को स्ट्रेंजर गैस कहा जाता है। उसके बाद क्रैकिंग गैस सल्फर डाइऑक्साइड को सल्फर डाइऑक्साइड क्रैकिंग गैस कहते हैं। कच्चे फलों को पकाने के लिए कृत्रिम रूप से एथिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा एसिटिलीन गैस का भी प्रयोग किया जाता है, एसिटिलीन का भी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो एसिटिलीन भी होगा और एथिलीन भी होगा। गुब्बारों को उड़ाने के लिए हीलियम गैस और जो वायुयान का टायर है उसमें भी हीलियम गैस भरी जाती है। प्रकाशीय सजावट या विज्ञापन के लिए आप कभी-कभी घर मतलब रास्ते में जाते हो तो जो हाईवे वगैरह होते हैं वहाँ देखिए ऐसे लगता है जैसे उसमें लाइट जल रही है, तो विज्ञापन के लिए या प्रकाशीय सजावट के लिए नियॉन का प्रयोग किया जाता है। अक्रिय गैस रेडॉन वायुमंडल में नहीं पाई जाती है, इसका रेडॉन का आविष्कार किया था मैडम क्यूरी ने, ठीक है। तो इसको कृत्रिम रूप से बनाया गया था प्रयोगशाला में। ये वायुमंडल में प्रक-, प्रा-, आ, मतलब नेचुरली नहीं पाई जाती है। तो ये जो रेडॉन है ये कैंसर के उपचार में यूज किया जाता है। मोटर वाहन के जो धुएं निकलते हैं उसमें क्या होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी होता है। रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए अमोनिया गैस प्रयोग की जाती है, जिसको प्रशीतक के रूप में। इसके अलावा जो आपका ओजोन है वो भी प्रशीतक के रूप में प्रयोग किया जाता है। मीथेन गैस कहाँ पाई जाती है, जैसे दलदली भूमि, धान का खेत, या जहाँ गाय भैंस आप बांधते हो, जो जहाँ गोबर करता है, गाय भैंस जहाँ गोबर करती है वहाँ भी, ठीक। कोयले की खानों प्रायः विस्फोट जो होता है वो किस कारण से होता है, मीथेन, क्योंकि कोयले के खानों में मीथेन पाई जाती है, मीथेन गैस। ओके, कौन सी गैस जो सल्फर डाइऑक्साइड, अभी आप क्रैकिंग गैस बोले थे ना, क्रैकिंग गैस बोलते हैं, तो ये जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है, सल्फर डाइऑक्साइड ही अम्लीय वर्षा का कारण होता है, ठीक। ये सल्फर डाइऑक्साइड जब ऊपर जाती है, जल के वाष्प से क्रिया करती है, तो सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four बनाती है, जिसे को अम्लीय वर्षा कहते हैं। हाइड्रोजन गैस होती है रंगहीन और सड़े गले जैसे गंध आती है, हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक, ठीक है। तो हाइड्रोजन जो गैस होती है रंगहीन होती, कोई कलर नहीं होता, लेकिन जैसे सड़ा गला कोई चीज़ हो वैसी गंध आती है। अमोनिया का जलीय विलयन लाल लिटमस को कर देगा। अब आप बताओ अमोनिया क्या होता है, अम्लीय की क्षारीय, तो आप बोलोगे अमोनिया अम्लीय नहीं बल्कि क्या होता है, क्षारीय होता है अमोनिया। तो क्षार क्या करता है, नीला करता है ना, तो किसको नीला करेगा, लाल को नीला करेगा। अम्ल क्या करेगा, अम्ल देखो खट्टा होता है ना, लाल एकदम, ऐसे समझ सकते हो। तो अब लाल करता है अम्ल, इसका मतलब किसको, नीले लिटमस पेपर को लाल करता है। ओके, अमोनिया रंगहीन होती है, तीखी गंध वाली होती है, इसे सूंघने पर छींक और आंखों में आंसू आ जाता है। इसका जलीय विलयन क्षारीय होता है या जल में बहुत तेजी से घुल जाता है। अब बात करते हैं हम लोग औषधियों पे। ऐसे पदार्थ जिनका उपयोग रोग के उपचार के लिए किया जाता है उनको औषधि कहते हैं। इसमें जो संश्लिष्ट रासायनिक यौगिकों को शामिल किया जाता है, मतलब जिसको अंग्रेजी दवा बोलते हैं, इसको एलोपैथी कहा जाता है। अब कुछ कभी-कभी पूछता है कि एंटीबायोटिक्स क्या है, ये सारी चीज़ें, तो ये थोड़ा सा आपका ध्यान देना इसमें ज़रूरी है। तो जो एंटीबायोटिक्स है, एंटीबायोटिक्स सबसे पहला जो था वो था पेनिसिलिन, जिसकी खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और इसमें कई हैं, जैसे पेनिसिलिन है, टेट्रासाइक्लिन है, स्ट्रेप्टोमाइसिन है, क्लोरोमाइसिटीन है। ये क्या है, ये एंटीबायोटिक होते हैं। ओके, एंटीपायरेटिक्स किसे बोलते हैं? पायरेटिक्स, ये जाहिर सी बात है ज्वर मतलब बुखार से संबंधित है, तो ज्वर या दर्द होने पर इसका प्रयोग किया जाता है। इसकी जगह पे एक और बुखार के लिए पैरासीटामॉल और क्रोसिन, एस्पिरिन इनका भी प्रयोग किया जाता है। एंटीसेप्टिक क्या होता है? ये सूक्ष्म जीवाणुओं को मारने और उनकी वृद्धि को रोकने के लिए एंटीसेप्टिक, कहीं टूट फूट गया, कट पिट गया तो वहाँ एंटीसेप्टिक आ, या जर्मनाशक का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें बहुत सारे हैं, पोटेशियम परमैंगनेट है, टिंचर आयोडीन है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, फिनॉल, ये बहुत सारी चीज़ें हैं एंटीसेप्टिक कहलाती हैं। निश्चेतक वो होते हैं जो बेहोश करने काम आते हैं, जैसे क्लोरोफॉर्म हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, ईथर हो गया, ये सब। इसके बाद आते हैं हम लोग सल्फा ड्रग्स। ये औषधियाँ सल्फर एवं नाइट्रोजन तत्व से निर्मित होती हैं, सल्फा ड्रग्स। उसके बाद ओके, ट्रैंक्विलाइजर क्या होता है? मानसिक दबाव, चिंता, चिड़चिड़ाहट इसमें आराम पहुंचाती हैं। बहुत सारी दवाइयाँ जैसे वेरोनल, सैकोनल, ल्यूमिनल, ये सब क्या होते हैं? ट्रैंक्विलाइजर होते हैं। विषैली गैसों में हम लोग देखते हैं कौन कौन सी, जैसे मस्टर्ड गैस, इसका प्रयोग सबसे पहले प्रथम विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में किया गया था मस्टर्ड गैस का। तो मस्टर्ड गैस एक विषैली गैस है। ये क्या करता है? त्वचा के संपर्क में आते ही फफोले बना देता है शरीर पे, ठीक है। उसके बाद ल्यूसाइट होता है, ये भी एक क्या है, विषैली गैस है, और इसका प्रयोग ल्यूसाइट का मस्टर्ड का पहले विश्व युद्ध में किया गया था। ल्यूसाइट का द्वितीय विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में किया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मिथाइल आइसोसाइनेट एक हुआ था उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस त्रासदी, इसमें हजारों लोग मारे गए थे। तो मिथाइल आइसोसाइनेट इसका नाम है, ठीक है। हम लोग याद किए थे M I C, Maharaja inter college हमारे यहाँ पड़ता है, तो एम आई सी मतलब महाराजा इंटर कॉलेज, तो इसी का मिथाइल आइसोसाइनेट, ये तीनों आ, ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, ठीक। फार, फार्जीन क्या होता है? ये भी क्या है, कार्बोनिल क्लोराइड, इसको फॉस्जीन भी बोलते हैं। और बहुत ये भी क्या है, फॉस फॉस्फीन या फॉर्जीन, ये भी क्या है, ये विषैली गैसें होती हैं। ओके ओके, अब हम लोग बात करते हैं, हो गया, ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई, आई होप समझ गए हो गया आप। उसके बाद आइए देखिए मिश्र धातु कुछ होते हैं, आपको बताया था मैंने, पीतल बनाना मतलब कॉपर में जिंक मिला लो पीतल बन जाएगा, कॉपर में टीना मिला दो तो क्या बन जाएगा, गन मेटल या जिसको बोलते हैं ब्रॉन्ज, क्या बोलते हैं, ब्रॉन्ज बोलते हैं। कॉपर में एल्युमिनियम मिला दो तो रोल गोल्ड मिल जाएगा, क्या, एल्युमिनियम मिला दो तांबे में ही, तो जिंक मिलाओगे तो ये पीतल बन जाएगा, टीना मिलाओगे तो कांसा बन जाएगा। और इसके अलावा यदि आप एल्युमिनियम मिला दोगे तो रोल्ड गोल्ड बन जाएगा, ठीक है, कृत्रिम गोल्ड। ये देखिए कृत्रिम गोल्ड लिखा है ना, रोल गोल्ड, तांबा एल्युमिनियम मिलाया जाता है। पीतल जिंक मिला दो तांबे में, कांसे में तांबे में टीना मिला दो। जर्मन सिल्वर तांबा, तांबा ले लो, जिंक ले लो, मतलब जो पीतल होता है इसी में निकिल भी मिला दो, पीतल जो बनता है तो जर्मन सिल्वर आपका बन जाएगा, ठीक है। गन मेटल क्या होता है, टीना कर दो, मतलब यही जो आपका है पीतल, इसमें टीना मिला दोगे और तो गन मेटल बन जाएगा। घंटा धातु क्या होती है, तांबा में ये जो ब्रांच कांसा जो होता है ना, ब्रॉन्ज, तांबा में टीना मिला दो। और इतनी सारी चीज़ें आपकी हो गई मिश्र धातु के बारे में। ओके, बस ये हो गया आपका जो इम्पोर्टेंट औषधियाँ, ये सारी चीज़, गैस, पेट्रोलियम, तेल वसा, उसके बाद साबुन, अपमार्जक, उर्वरक, विस्फोटक, बहुत सारी चीज़ें, कांच, फिर आपका सीमेंट, जल, बहुत सारी चीज़ों के बाद धातु धातु, बहुत सारी चीज़ों के बारे में चर्चा हो गई। तो केमिस्ट्री का एनालिसिस बस इतना ही। आपका जो एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम होने वाला है, सबसे पहले हमें जहाँ तक लगता है वो आपका ग्रुप डी का होगा। तो आप जो है अपनी तैयारी पूरी कम्प्लीटली फुल करते रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा केमिस्ट्री का आपका होमवर्क जो है वो ये है कि जो आपका इस पीडी में केमिस्ट्री का जो टेस्ट पेपर है, टेस्ट पेपर नंबर पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह से पहले केमिस्ट्री के बारे में बहुत सारी चीज़ें दिया गया है, उसकी आप रीडिंग करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो उसको आप पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग कल से टेस्ट पेपर नंबर पंद्रह, सोलह, सत्रह और अट्ठारह ये चार टेस्ट पेपर सॉल्व करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय हिंद।